नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे बारहवीं कक्षा की पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो से हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित shirish ke phool नामक जो पाठ है, जो ललित निबंध के रूप में यहाँ लेखक ने प्रस्तुत किया है। तो उससे पहले हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जीवन परिचय जान लेते हैं कि इनका जन्म कब और कहाँ हुआ और कब इनके मृत्यु हुई। तो उनका जन्म 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के आर्ध दुबे के छपरा बलिया नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ है और इनका निधन दिल्ली में हुआ उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में इनका निधन हो गया था। और इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं, क्योंकि बहुत ही प्रसिद्ध लेखक के रूप में जाने जाते हैं। इन्होंने बहुत सारे निबंध हैं, उपन्यास हैं, आलोचनाएं हैं, बहुत सारी इन्होंने रचनाएं की हैं। तो इनका निबंध हैं जो मुख्य रूप से हैं, अशोक के फूल है, कल्पलता है, विचार और वितर्क है, विचार प्रवाह है, आलोक पर्व है। और उपन्यास है इनके मुख्य बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्र लेख, पुनर्वाह, अनामदास का पोथा। और कुछ दो पत्रिकाओं का संपादन भी इन्होंने किया है, वे हैं विश्व भारती, शांति निकेतन। और इसका जो पाठ है यहाँ पर shirish ke phool, उसका जो मुख्य या केंद्र बिंदु है वो है शिरीष का फूल, जिससे हमें लेखक ने संदेश दिया है कि जिस तरह शिरीष का फूल अनेक परिस्थितियों में या विपरीत परिस्थितियों में भी वो कभी झरता नहीं है, घबराता नहीं है, वैसे ही यहाँ लेखक ने मनुष्य को भी शिरीष के फूल के समान विपरीत परिस्थितियों में भी, प्रतिकूल परिस्थितियों में भी धैर्य रखने की प्रेरणा दी है और अपने कर्तव्य का पालन करने के लिए वो हमें प्रेरित करते हैं। तो बच्चों, जो हमारा पाठ है इसमें शिरीष का जो पेड़ है उसके जो फूल हैं वो हमेशा गर्मी हो चाहे कितनी भी लू पड़ती हो, लू चलती हो, तो वो तपती गर्मी में भी हमेशा हरा भरा बना रहता है, फूलों से लदा रहता है। तो उसकी विशेषता बताई है और उसी माध्यम से ही यहाँ हमें विपरीत परिस्थितियों में डट कर सामना करने की प्रेरणा दी है। तो यहाँ जो हमारा पाठ है shirish ke phool, तो यहाँ पर जो प्रारंभ होता है पाठ का, लेखक कहते हैं कि मैं एक जगह बैठा हुआ अपना लेखन का कार्य कर रहा था।
यानी लिखने का कार्य कर रहा था। तो जहाँ मैं बैठा था उसके आगे पीछे दाएं बाएं शिरीष के अनेक पेड़ थे, यानी बहुत सारे पेड़ों के बीच में बैठा हुआ था। और जेठ की तपती धूप, जेठ की कैसी धूप थी, तपती थी, जैसे बहुत अधिक गर्मी पड़ रही थी, लू चल रही थी, तो ऐसा यानी तपती धूप का वर्णन यहाँ किया है। और बताया कि धरनी जो धरती है ये निर्धूम माने बिना धुएं के अग्निकुंड, यानी जिस प्रकार अग्निकुंड में धुआं होता है तो यहाँ धुआं नहीं था, बिना धुएं के अग्निकुंड बनी हुई थी पृथ्वी। पृथ्वी बहुत ही तप रही थी। और कहते हैं सिरे से नीचे से ऊपर तक, नीचे से ऊपर तक फूलों से लदा हुआ था, यानी उस पर फूल ऊपर से नीचे तक लदे हुए थे, कहीं भी वो फूल मुरझाए हुए नहीं थे। तो कहते हैं यहाँ कवि कि उसको देखकर मुझे आश्चर्य हुआ कि जो वसंत ऋतु आती है तब तो सभी जो इन पर वृक्षों पर फूल लग जाते हैं, फल आ जाते हैं, लेकिन एक शिरीष ही ऐसा पेड़ है जो इतनी गर्मी में भी फूलों से लदा हुआ है, हरा भरा बना हुआ है। लेकिन बहुत सारे ऐसे वृक्ष हैं जो 10 15 20 <coughs> दिन तक ही फूलता है और फिर मुरझा जाते हैं। तो यहाँ उन फूलों के बारे में, उन पेड़ों के बारे में कबीरदास ने भी कहा है कि 10-15 दिन तक के लिए जो लहकते हैं वो मुझे पसंद नहीं हैं। तो वो तो क्या है, थोड़े समय के लिए आते हैं और फिर मुरझा जाते हैं। तो यहाँ कबीरदास ने इस की विशेषता को बताते हुए या उन जो कम समय के लिए जैसे पलास है, अमरताल है, अमरतास है, तो ऐसे जो वृक्ष हैं उनकी तुलना यहाँ करते हुए कहते हैं कि ये जो इसका फूलों का पेड़ है जो 10 दिन में ही और फिर खंड खंडर के ये खंडर बन जाते हैं या खंखड़ के खंखड़ बन जाते हैं, अर्थात वो पूरी तरह से जैसे फूलों से रहित हो जाते हैं। तो कहते हैं उन दुमदारुओं से तो लंडूरे भले, यानी यहाँ पर जो ये कहावत कबीरदास जी ने दी है, तो कहते हैं कि उन दुमदारों से तो ये लंडूरे भले, यानी जो हमेशा खिले रहते हैं, फूलों से लदे रहते हैं। तो शिरीष के वृक्ष की यहाँ विशेषता बताई है। और यहाँ कवि यानी जिस तरह शिरीष से अपनी विशेषता कभी नहीं खोता या अपना जो फलों फूलों से इतनी तपती दोपहरी में भी खिला हुआ है, हरा भरा है, तो वो अपनी जो विशेषता है वो लिए हुए है। और कहते हैं कि भारतीय संस्कृति है जो यह भारतीय संस्कृत साहित्य में भी फूल की जो कोमलता है उसका यहाँ वर्णन किया है। जो शिरीष का फूल है वो बहुत ही कोमल होता है, नाजुक होता है, तो वो बताई गई है। और लेखक इस फूल में कोमलता और कठोरता का समन्वय देखता है। यानी जो हमारा संस्कृत साहित्य है उसमें तो सिर्फ इसकी कोमलता बताई गई है और यहाँ तक भी कहा है कि ये जो भंवरों के ये पैर होते हैं तो उन पैरों का भार भी ये सहन नहीं कर पाता, तो इतना कोमल बताया है। लेकिन यहाँ लेखक जो हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं ये इतना कोमल भी नहीं है, बल्कि इसमें दोनों चीज़ें हैं, कोमल भी है और कठोर भी है, दोनों तरह का समन्वय इसके अंदर देखा जा सकता है। शिरीष के फूल वर्ष में अधिक समय तक खिले रहते हैं, यानी कुछ तो ऐसे होते हैं जो 10-15 दिन या 20 दिन में ही फूल आते हैं और फिर झड़ के नीचे गिर जाते हैं, लेकिन ये लंबे समय तक खिला रहता है। यह ऐसा मनमौजी फूल है, मनमौजी माने अपने मन मर्जी का है, जो भीषण गर्मी में भी खिल उठता है, जिसे यह संदेश मिलता है कि मनुष्य के जीवन में चाहे कितनी भी परिस्थितियां आए, विपरीत परिस्थितियां आए, उनको आनंद पूर्वक जीना चाहिए। जिस प्रकार शिरीष इतनी तपती धूप में भी खिला रहता है, लेकिन लेखक ने इसकी तुलना कालजयी अवधूत से की है। अवधूत होता है सन्यासी, कालजयी माने जो हमेशा या हर परिस्थिति में एक समान रहते हैं, समभाव रखते हैं, यानी न कभी वो दुखी होते हैं और न कभी वो ज़्यादा खुश होते हैं। तो वो भाव यहाँ दर्शाया है। इसके फल टहनी के साथ मजबूती से चिपके रहते हैं, क्योंकि जो यहाँ कठोरता बताई है कि लंबे समय तक खिला रहता है, यानी नए जो पत्ते फूल फल आ जाते हैं फिर भी वो फल अपना स्थान नहीं छोड़ते, वो फिर भी ऐसे ही खंखड़ की तरह बजते रहते हैं और नए फूल आने पर भी वह उनके लिए स्थान नहीं छोड़ते। वसंत के आगमन के समय जब सारी वनस्थली ये पत्र पुष्प से लद जाती है तो भी शिरीष के पुराने फल पूरी तरह से लड़खड़ाते रहते हैं, यानी बजते रहते हैं, क्योंकि वो सूख जाते हैं और नए पत्ते आ जाते हैं, नए फल आ जाते हैं, फिर भी वो अपना स्थान नहीं छोड़ छोड़ते। तो यहाँ पर लेखक ने उन नेताओं के बारे में बात की है कौन से नेता? जो चाहते हैं कि वो लंबे समय तक बने रहें। तो उन नेताओं की तुलना यहाँ उन सूखे हुए फलों से की है कि जिस प्रकार जमाने का रुख वो नहीं पहचानते और जब तक नई पौध के लोग उन्हें धक्का मार कर नहीं निकाल देते तब तक वो जमे रहते हैं। तो यहाँ उन नेताओं पर व्यंग्य किया है कि जो ज़्यादा समय तक सत्ता में रहना चाहते हैं और जब तक नई पौधे या युवा पीढ़ी जब तक उनको धक्का मारकर उनके स्थान से नहीं हिला देती या उन्हें नहीं धक्का मारकर निकाल देती, जब तक वो अपने स्थान पर या सत्ता में बने रहते हैं। तो फिर कहते हैं लेखक यहाँ पर है कि पुरानी और नई पीढ़ी की बात को स्पष्ट करता करता हुआ लेखक कहता है कि जो फल लगा है उसका झरना संभव है। क्योंकि अगर एक बार जैसे हमारा जीवन है, अगर हम जीवन में आ गए हैं, एक दिन आए हैं तो एक दिन हमें जाना भी है। उसी प्रकार यहाँ फलों का भी है कि अगर फल लगे हैं तो उसको एक न एक दिन झरना यहाँ संभव है। काल देवता धीरे धीरे सभी जीवों को निगल जाएगा, क्योंकि काल देवता या जिसको हम यमराज भी बोलते हैं कि वो आता है और सभी को की मृत्यु निश्चित हो जाती है। तो प्राण धारा तथा व्यापक काला अग्नि का संघर्ष निरंतर चलता रहता है। और लेकिन मूर्ख लोग समझते हैं कि यदि वह अपने स्थान पर अधिक देर तक टिके रहे तो काल देवता की आंख से बच जाएंगे। तो बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि जो सोचते रहते हैं कि अगर हम ज़्यादा समय तक अपने स्थान पर बने रहे तो जो काल देवता है उसकी आंखों से बच सकते हैं। लेकिन वो लोग मूर्ख हैं, वो ये नहीं सोचते कि अगर हम दुनिया में आए हैं तो एक दिन हमें ज़रूर जाना है। तो फिर कहते हैं लेकिन यह तो गलत है, जो गतिशील है वही कुछ समय तक बच सकते हैं, लेकिन शिरीष वृक्ष को अद्भुत अवधूत कहा है जो सुख दुख में भी मस्त रहता है। यानी चाहे सुख हो या दुख हो, दोनों ही परिस्थितियों में वो समभाव रखता है, एक साथ या एक जैसा भाव हमेशा उसका बना रहता है, हर परिस्थिति में वो मस्त रहता है। तो यहाँ भी लेखक हमें यानी मानव जीवन में भी चाहे कितनी ही विपरीत परिस्थितियाँ हों, उसमें समभाव रखने के लिए कहते हैं कि मनुष्य को अधिक जब दुख होता है तो उसमें अधिक दुखी नहीं होना चाहिए और सुख में ज़्यादा सुख नहीं अनुभव करना चाहिए, बल्कि समान भाव रखना चाहिए। फिर कहते हैं कि वनस्पति शास्त्रियों का कहना है कि इस श्रेणी के पेड़ वायुमंडल से अपना रस खींचते हैं। तो वायुमंडल से अपना रस खींचते हैं और लेखक कबीर को भी मस्त, बेपरवाह, सरस तथा मादक मानता है। तो जिस प्रकार से ये वायुमंडल से रस खींचते हैं, वैसे ही यहाँ हमारे कुछ कवि भी बताए हैं, तो वो भी ऐसे ही हैं। जैसे कबीरदास का उदाहरण यहाँ पर दिया कि वो मस्त भी हैं, बेपरवाह हैं, यानी किसी तरह की उन्हें परवाह नहीं है समाज के, सरस है, बिल्कुल सादा जीवन है, मादकता मानता है, यानी बिल्कुल मस्त जीवन वो व्यतीत करते हैं। और कालिदास भी जरूर अनासक्त योगी रहा होगा। कालिदास का भी उदाहरण देते हैं कि वो भी अनासक्त योगी रहे होंगे। कैसे रहे होंगे? क्योंकि वो दोनों में ही समभाव रखते थे। विपरीत परिस्थितियां कितनी भी आए कभी वो दुखी नहीं होते थे, तो समभाव वो रखते थे। इसके अतिरिक्त बाह्य ये ब्रह्मा, वेद व्यास, वाल्मीकि आदि कवि भी इसी श्रेणी के हैं। किस श्रेणी के? अनासक्त। जैसे कालिदास हैं, कबीरदास हैं, वे भी ब्रह्मा जी, वेद व्यास, वाल्मीकि का भी उदाहरण इसी रूप में दिया है। कालिदास ने shakuntla के सौंदर्य का वर्णन किया है। वह shakuntla न होकर कवि के हृदय की सुंदरता है। यानी यहाँ shakuntla कोई वो लड़की ही नहीं, बल्कि वहाँ कवि के जो हृदय की जो सुंदरता है, जो उन्होंने बाहर अपने भावों के रूप में व्यक्त की है, उस सुंदरता का यहाँ बखान किया है। लेखक का विचार है कि कालिदास वजन ठीक रखते थे क्योंकि वे अनासक्त योगी की स्थिति, प्रज्ञता तथा विदग्ध हृदय की हृदय प्रेमी का दिल पा सकते थे। यानी वो सब कुछ उन्होंने कालिदास ने देखा था जो एक अनासक्त योगी के अंदर होता है, और वही प्रज्ञता यानी वही विद्वानता का भाव और वही विरह रूपी जो प्रेम रूपी हृदय भी उन्होंने पा रखा था। राजा दुष्यंत ने एक सच्चा प्रेमी होने के कारण shakuntla का चित्र बनाया और लेकिन वह अधूरा रह गया। तो इस पाठ में राजा दुष्यंत के बारे में भी वर्णन किया गया है कि उन्होंने shakuntla का एक ऐसा चित्र बनाया जो क्या रह गया, अधूरा रह गया था, क्योंकि वे shakuntla के कानों में शिरीष फूलों को देना भूल गए थे, क्योंकि वो हमेशा अपने कानों में शिरीष के फूल लगाती थी, शिरीष के फूल डालती थी। तो जब उन्होंने ये चित्र बनाया तो shakuntla के कानों में उन्होंने शिरीष के फूलों को ही डालना वो भूल गए थे। तो अंत में लेखक का विचार है कि कवि सुख दुख में अनासक्त रहकर जीवन का रस निकाल सकता है। तो वही कवि पूर्ण है जो बाह्य और आंतरिक सौंदर्य का वर्णन करना जानता है। तो वही एक अच्छा कवि है कि जो बाह्य या बाह्य बाहर के वातावरण का या परिवेश के बारे में जान सकता है और आंतरिक सौंदर्य, जैसे कालिदास ने अपने हृदय से ये रचना निकाली थी, shakuntla नामक जो नाटक उन्होंने लिखा था, तो वो उनके हृदय से निकली हुई रचना थी। लेखक के अनुसार कालिदास के साथ साथ सुमित्रा नंदन पंत तथा रविंद्रनाथ टैगोर में यह गुण विद्यमान थे। ये सारे गुण किसमें और बताए हैं, यानी बहुत सारे, जैसे कबीरदास में बताए, कालिदास में बताए, ब्रह्मा जी हैं, वाल्मीकि हैं, वेद व्यास हैं, तो ये सारे अनासक्त योगी थे। उन्हीं की तरह ही या सुमित्रा नंदन पंत और रविंद्रनाथ टैगोर में भी वो गुण विद्यमान हैं जो उन कवियों में थे। साधारण व्यक्ति की दृष्टि जहाँ से समाप्त होती है, कवि की दृष्टि वहीं से शुरू होती है। तो ये साधारण जो ये सामान्य लोग हैं, जो जहाँ से वो सोचना शुरू करते हैं या जहाँ से उनकी जो दृष्टि समाप्त होती है, वहीं से ही यहाँ वो दृष्टि शुरू होती है। शिरीष का पेड़ कवि के मन में ऐसी उमंग जगाता है जो ऊपर को उठती है। जिस प्रकार धूप, वर्षा, लू, आंधी में शिरीष का फूल रह सकता है, उसी प्रकार हम भी ये प्रतिकूल परिस्थितियों में रह सकते हैं। तो यहाँ लेखक हमें यही बताना चाहते हैं कि जिस प्रकार शिरीष का जो फूल है वो अत्यधिक धूप में, वर्षा में, लू में, आंधी तूफानों में जैसे मस्त बना रहता है, वैसे ही हमें भी अनेक जो प्रतिकूल या विपरीत जो परिस्थितियाँ आती हैं उनमें हमें कभी भी घबराना नहीं चाहिए, मस्त बने रहना चाहिए, आनंद पूर्वक रहना चाहिए। तो यहाँ गांधी जी का भी उदाहरण दिया है कि गांधी जी भी ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने देह बल के ऊपर आत्म बल की श्रेष्ठता को सिद्ध किया, यानी अपने शरीर के बल को ही अधिक महत्व नहीं दिया, बल्कि अपने जो आत्म बल है, अपने अंतर आत्मा के माध्यम से ही उन्होंने अपनी श्रेष्ठता को सिद्ध किया और वे आत्म बल के द्वारा आत्म ये अंग्रेजों के देह बल पर विजय उन्होंने प्राप्त की या विजय दिलाई।
और शिरीष वायुमंडल से रस खींचता है, इसीलिए वो इतना कोमल और इतना कठोर होता है। तो यहाँ वही उदाहरण दिया है कि जिस प्रकार गांधी जी ने अपने देह बल को यानी अपनी शक्ति को इतना महत्व न देकर अपने जो आंतरिक विचार थे, आंतरिक जो बल था, उसके कारण ही अंग्रेजों पर अपनी विजय प्राप्त की थी या अंग्रेजों के साथ जो संग्राम चले, लड़ाइयाँ चली, उनमें उन्होंने विजय प्राप्त की। और गांधी जी भी वायुमंडल से रस खींच कर इतना कोमल थे, कठोर हो सकते थे, लेकिन कवि को दुख है कि अवधूत अथवा महात्मा गांधी आज कहाँ हैं, जो इस समाज में या इस ऐसी परिस्थितियों में यहाँ नहीं है, जो हम स्वतंत्र होते हुए भी आज हमें स्वतंत्र नहीं है, आज़ाद नहीं है, वो पीड़ा अब भी हमें सताती रहती है। और महात्मा गांधी जी ने जिस तरह प्रतिकूल परिस्थितियों में भी डट कर सामना किया, तो ऐसी ही परिस्थितियाँ जो आज हमारे जीवन में या हमारे समाज में व्याप्त हैं, तो हमें भी इसी तरह के युवाओं की ज़रूरत है, जिस तरह महात्मा गांधी जी थे। और वो युवा आज भी महात्मा गांधी जी की तरह अब एक शारीरिक बल का प्रयोग न करके आत्म बल का प्रयोग करके इन परिस्थितियों से उबार सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो ये हमारा पाठ था बच्चों। तो इसमें यहाँ लेखक ने विपरीत परिस्थितियों में समभाव रखने की या सुख दुख दोनों को समान भाव से देखने की प्रेरणा दी है। और कभी भी हमें विपरीत परिस्थितियों में पलायन नहीं करना चाहिए, उनका डट कर सामना करना चाहिए। और शिरीष के फूल की तरह जो गर्मी, सर्दी, धूप, लू आदि में डट कर सामना करता है, वैसे ही हमें अनेक परिस्थितियों का डट कर सामना करना चाहिए। तो बच्चों, ये था हमारा पाठ शिरीष के फूल। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने परिजनों में इसको शेयर कीजिए। धन्यवाद।